राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद के केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान के रेडियो प्रभाग द्वारा प्रस्तुत है भारत की लोक कथाएँ श्रृंखला के अंतर्गत कुमाऊं की लोक कथा भोला भोलू।
बहुत पुरानी बात है, Talaipatti गाँव में तीन भाई रहते थे, अज्जू, बिज्जू और भोलू। अज्जू बिज्जू बहुत चालाक थे, जबकि भोलू सचमुच ही भोला था। उनके माता-पिता बहुत जमीन और पैसा छोड़ गए थे, लेकिन चालाक अज्जू और बिज्जू ने भोलू को एक भी बढ़िया चीज नहीं दी।
अरे भोलू, आज हम सब सामान का बंटवारा कर लें।
हम्म हाँ <laughs> ज़मीन जानवर सब बांट लेते हैं और बराबर बराबर बंटवारा करेंगे ताकि तुम बाद में शिकायत न करो हाँ।
क्यों?
भैया जैसा आप करेंगे ठीक ही करेंगे, मैं शिकायत क्यों करूँगा?
अरे क्या पता बाद में तुम्हारा विचार बदल जाए।
हम्म
अभी तो तुम हमारे बंटवारे को ठीक कह रहे हो।
नहीं भैया नहीं।
तो भाई हमने तय किया है कि नहर के पास वाले खेत हम दोनों रख लेंगे, यानी मैं और बिज्जू, और तुम पहाड़ी के पास वाला खेत ले लो।
हाँ। अब देख लो <laughs> बड़े भाई हैं ना हम तो तुम्हारी भलाई चाहते हैं हमेशा। पहाड़ी के पास वाले खेत घर के पास ही हैं जबकि नहर के पास वाले खेत दूर हैं। तुम थक जाया करोगे खेतों तक जाते जाते हैं इसीलिए तुम्हें नज़दीक के खेत दे रहे हैं। आ,
<laughs> और क्या, हम तो तुम्हारी सुविधा देख रहे हैं। तुम्हें पसंद ना हो तो अभी बता दो।
आ,
नहीं भैया, आप जो कह रहे हैं ठीक है, मैं पहाड़ी के पास वाले खेत ले लूँगा।
और अब जानवरों के बंटवारे की बात कर ले।
हाँ।
देखो, सब गायें और बछड़े हम ले लेंगे और बैल तुम ले लो।
<laughs> देखो ना गाय दूध देती हैं, हैं? उनके बछड़े बछिया बड़े चंचल होते हैं। गायों का दूध निकालना नन्हे बछड़े बछड़ियों को संभालना बड़ा मुश्किल काम है। हाँ इसीलिए बैल तुम्हें दे रहे हैं। ना दूध निकालने का झंझट ना शैतान बछड़े बछियों को संभालने का। कहो कैसी रही है? कोई शंका हो तो बता दो हाँ।
नहीं भैया नहीं।
और अब बचे गहने।
हाँ।
तो भाई आदमी का गहना तो उसकी शराफत और मेहनत होती है।
और शरीफ और मेहनती तुम बहुत हो।
<laughs> इसलिए सोने के गहने मैं और बिज्जू रख लेंगे।
हाँ, शास्त्रों में कहा भी है पुरुष को गहनों वहनों की कतई ज़रूरत नहीं है। इसलिए तुम्हें गहनों की ज़रूरत नहीं है है ना? है?
हाँ भैया ठीक है।
<laughs>
मक्कार अज्जू बिज्जू ने इस तरह भोले भोलू को तमाम बेकार चीज़ें देकर बढ़िया चीज़ें अपने लिए रख लीं। दुधारू गाय खुद रखकर उन्होंने बैल भोलू के मत्थे मढ़ दिए। इसी तरह पहाड़ी के पास के बंजर खेत उसे देकर नदी के पास के उपजाऊ खेत खुद रख लिए और गहने तो उसे बिल्कुल नहीं दिए। मगर भोलू ने बड़ी मेहनत से खेतों में काम किया। उन बंजर खेतों में भी उसने बढ़िया फ़सल उगाई, जबकि नदी में बाढ़ आ जाने से अज्जू बिज्जू की फ़सलें चौपट हो गईं। दोनों मक्कार भाई चल भुन गए। उन्होंने एक रात चुपके से भोलू के खेतों में आग लगा दी। भोलू की महीनों की मेहनत राख में बदल गई। वो अपने खेतों को देखकर खूब रोया। फिर उसे लगा कि यूँ दुख करने से तो कुछ होगा नहीं, अब तो बिगड़ी बात बनाने की कोशिश करनी पड़ेगी। उसने सोचा कि शहर में तो सब चीज़ें बिक जाती हैं, इसलिए उसने खेत की राख एक गट्ठर में बांधी और शहर में जाकर नगर सेठ की हवेली के बाहर आवाज़ लगाने लगा।
राख लो राख बढ़िया राख बर्तन मांजने के लिए राख लो राख।
ए भैया, यहाँ आना जरा। ये कैसी राख है? कहीं भभूत तो नहीं है?
<laughs> माँ जी ये मेरे खेत की राख है मेरी महीनों की मेहनत है ये राख।
हम्म, ये तो ज़रूर कोई सिद्ध महात्मा है। चेहरे से ही साधु सा लगता है। ये राख नहीं, ज़रूर ये भभूत है। बाबा मेरा बच्चा बहुत बीमार है, जरा सी भभूत दे दो, तुम्हारी दया से मेरा बच्चा ठीक हो जाएगा।
ले लो माँ ले लो माँ जितनी राख चाहिए ले लो।
बड़ी कृपा है महाराज, कल भी आना।
अच्छा माँ राख लो राख बढ़िया राख बर्तन मांजने के लिए राख लो राख।
संयोग की बात थी, भोलू के खेत की राख मले जाने के बाद सेठानी का बच्चा ठीक हो गया। खुश होकर उसने भोलू को सौ अशर्फियाँ दी। भोलू अशर्फियाँ लेकर गाँव लौटा तो उसके भाई दंग रह गए।
अरे भोलू, तुम तो बड़े धन्ना सेठ होकर लौटे हो शहर से।
हाँ अशर्फियाँ ही अशर्फियाँ ले आए। हम्म सच बताओ कहीं चोरी वोरी तो नहीं की?
अरे नहीं भैया नहीं, शहर में तो बड़ी मौज है मौज। एक सेठानी ने मुझसे राख ले ली और मुझे सौ अशर्फियाँ दे दी।
हम्म हम्म।
सच?
हाँ एकदम सच।
बस अज्जू बिज्जू ने भी शहर जाकर राख बेचने की ठानी। उनके खेतों की फ़सल तो बह गई थी बाढ़ में। सो उन्होंने अपने घर ही जला दिए और उनकी राख गठरों में भरकर शहर बेचने चले। लोग राख तो क्या खरीदते, उन्होंने अज्जू बिज्जू का खूब मज़ाक उड़ाया। कुछ ठगों ने उनके पास जो पैसे थे वो भी छीन लिए। अज्जू बिज्जू मुँह लटकाए गाँव लौट आए। अब तो वो भोलू से और भी चिढ़ने लगे थे। एक रात मौका पाकर उन्होंने भोलू के बैलों को जहर देकर मार डाला। भोलू अपने बैलों के मरने पर खूब रोया धोया। फिर उसने उनकी खालें निकाली और उन्हें बेचने चल दिया। रात हो गई, भोलू खालें लेकर एक पेड़ के ऊपर बैठ गया।
आलतू जलाल तू आए बला को टाल तू आलतू जलाल तू आए बला को टाल तू। हे भगवान मुझे बचा लो मुझे तो बहुत डर लग रहा है। ये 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 किसकी आवाज़ है?
वाह, आज तो डाके में बहुत माल मिला है।
आलतू जलाल तू आए
ये जगह बढ़िया है, यहीं बैठकर बंटवारा करते हैं।
आलतू जलाल तू आए बला को टाल तू।
हाँ हाँ ये लो, ये ये रुपए तुम रख लो और ये सोना।
हे राम जी ये तो डाकू हैं डाकू। मुझे तो बहुत डर लग रहा है। मेरे तो हाथ पैर काँप रहे हैं। मेरे मेरे हाथ से खाल गिर रही है खाल! आलतू जलाल तू आए बला को टाल तू आलतू जलाल तू आए बला को टाल तू। हे भगवान हे भगवान मुझे बचाओ मुझे बचाओ मुझे बचाओ।
डाकू भाग गए थे और जब काफ़ी देर तक डाकू लौटकर नहीं आए तो भोलू पेड़ से उतरा और सब माल मत्ता चांदी सोना लेकर अपने घर चला गया।
अज्जू बिज्जू ने जब भोलू के पास इतना धन देखा तो वो और भी जल भुन गए। वो भोलू को नदी के पास ले गए।
भोलू, अरे ओ भोलू, तुम्हें माँ पिताजी की याद नहीं आती कभी?
हाँ भैया। आती है भैया।
और तुम उनसे मिलना नहीं चाहोगे?
हाँ हाँ मिलना चाहूँगा भैया।
तो तो जाओ माँ पिताजी के पास।
जाओ माँ और से।
अरे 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 भैया आप लोगों ने मुझे नदी में क्यों धकेला?
बस अब तुम मरकर माँ पिताजी के पास पहुँच जाओगे।
और भैया माँ पिताजी को हमारा भी प्रणाम कहना।
हाँ, उन्हें हमारा प्रणाम कहना।
ये, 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 ये मेरा पैर किस पर टिका? है? जरा निकाल कर देखूँ तो है? अरे अरे ये तो घड़ा है और इसमें तो गहने भरे हैं कंगन हार जाने क्या क्या। अरे, अरे वाह वाह मैं तो किनारे लग गया। धन्य हो धन्य हो प्रभु धन्य हो धन्य हो।
भोलू को पहले से भी ज़्यादा धन के साथ लौटा देखकर अज्जू बिज्जू गुस्से से पागल ही हो गए। उन्होंने सोचा कि हम भी नदी में छलांग लगाएँगे और भोलू से भी बड़े-बड़े घड़े भरकर सोना लाएँगे। बस वो कूद पड़े नदी में, जहाँ मगरमच्छ उन्हें चट कर गए। अपने दुष्ट भाइयों से छुटकारा पाकर भोलू चैन से रहने लगा।
भोला भोलू, अभी आप सुन रहे थे कुमाऊं की ये लोक कथा। नाट्य रूपांतर किया मधु बी जोशी ने। इसमें भाग लेने वाले कलाकार थे सतीश महाजन, शांति एस कालरा, दिनेश वर्मा, कीमती आनंद और गीता वर्मा। ध्वन्यांकन दीपक पांडे, निर्माण सहयोग वंदना निगम, निर्माण एवं प्रस्तुति प्रभुदयाल खट्टर और परियोजना निर्देशन डॉक्टर एल जी सुमित्रा।